Hello students, welcome to my YouTube channel mathematics with Avi Garg. Students, इस लेक्चर में मैं आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिजल्ट बताऊंगी, ठीक है। integral का रिजल्ट है। यदि आप कोई भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, लाइक iit jee का हो गया या फिर कोई भी और, ठीक है, जहाँ पर integral के क्वेश्चन आते हो, जिसके सिलेबस में integral है स्टूडेंट्स, वहाँ पर अगर इस टाइप के क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है, तो आप इसको सॉल्व करने बैठ जाते हो तो स्टूडेंट्स मैं कह रही हूँ आपसे एक घंटा नहीं पता, दो घंटा नहीं पता, आपको कितना टाइम लग जाए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। बट अगर आपको रिजल्ट याद है तो आप एक से दो सेकेंड में आंसर निकाल सकते हो स्टूडेंट्स, एक से दो सेकेंड में, इतना इजी रिजल्ट है ये, ठीक है। इसका प्रूफ मैं आपको बताऊंगी वीडियो के लास्ट में। पहले हम इसको देखेंगे क्या रिजल्ट है और इसके क्वेश्चंस करेंगे इस पे बेस, then मैं आपको प्रूफ बताऊंगी, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, याद रखिए। तो देखिए क्या है, आ, लिमिट लगा लीजिए ए से बी, ठीक है। आपको क्या करना है, integral करना है, आपको लिमिट दी हुई है ए टू बी, यानी कि लोअर लिमिट ए और अपर लिमिट बी, ठीक है। बी क्या है यहाँ, अपर लिमिट, ठीक है, और ए क्या है, लोअर लिमिट, ठीक है। देखिए आपको integral करना है f(x, कोई भी एक्स का फंक्शन होगा, अपॉन में दिया हुआ है f a plus b minus x, plus में f(x, इसको आपने करना है इंटीग्रेट। स्टूडेंट सिंपल सा integration का रूल है, याद रखिए। इसका वैल्यू होता है b minus a by two, यानी कि upper limit minus lower limit और उसमें डिवाइड कर दीजिए टू का, आपका सही आंसर आ जाएगा। बिल्कुल याद रखिए स्टूडेंट्स, यदि आप इसको सॉल्व करने बैठ गए ना तो मैं सच्ची कह रही हूँ नहीं हो पाएगा, बहुत टाइम लग जाएगा। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमारे पास टाइम नहीं होता है, बस टाइम का ही खेल है। जितना ज़्यादा क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हो ना उतने क्वेश्चन करो, वो जब कर पाओगे जब आपके पास टाइम होगा, जब आप tricks को जानोगे, tricks के बारे में आपको पता होगा, ठीक है। तो देखते हैं, रिजल्ट तो आपको समझ आया, इस पे क्वेश्चन देखो तब आपको अच्छे से क्लियर होगा। देखिए देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं। हमें क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, इंटीग्रेट करना है हमें रूट एक्स अपॉन में अंडर रूट में है six minus x plus root x, ठीक है। और लिमिट क्या दिया हुआ है, टू टू फोर, दो से चार, ठीक है। लोअर लिमिट हो गया टू और अपर लिमिट फोर। अब देखो क्या ये इसी फॉर्म का है, चेक करते हैं। यहाँ पर देखिए f(x की जगह क्या है, रूट एक्स लिख लीजिए, f x is equal to root x, ठीक है। तो यहाँ भी f(x होना चाहिए, बिल्कुल यहाँ भी रूट एक्स है, ठीक है। अब ये चीज़ और मैच करनी चाहिए, f a plus b minus x, यानी कि ये दो लिमिट्स हैं, इनका ऐड करना है, फिर करना है आपको माइनस एक्स। तो आपका यहाँ पे लिमिट क्या है, सिक्स हो गया, फोर प्लस टू कितना हो गया, सिक्स, ठीक है। यानी कि f a plus b minus x is equal to क्या आएगा आपका, ए प्लस बी कितना है यहाँ पर, फोर प्लस टू फोर प्लस टू कितना है आपका, सिक्स, ठीक है, यानी कि सिक्स माइनस एक्स, ठीक है। अब एफ इस तरह से हो गया। अब देखो f(x किस तरह से डिफाइन है, रूट ऑफ एक्स, यानी कि यहाँ क्या है एफ सिक्स माइनस एक्स, तो एक्स की जगह सिक्स माइनस एक्स लिख दो, अंडर रूट में क्या आ जाएगा सिक्स माइनस एक्स, यानी कि इसकी वैल्यू ये होनी चाहिए, ठीक है। ये जो दिया हुआ है ना f a plus b minus x, इसकी वैल्यू ये होनी चाहिए अंडर रूट में सिक्स माइनस एक्स, इसकी वैल्यू इसकी जगह यानी कि यहाँ क्या आना चाहिए अंडर रूट में सिक्स माइनस एक्स, बिल्कुल यही चीज़ तो आ रही है under root six minus x, समझ आ गया। इसका मतलब बिल्कुल ये इसी फॉर्म का है। तो फटाक से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा, b minus a by two, b minus a by two यानी कि four minus two by two यानी कि वन, चार में से दो गए दो, टू अपॉन टू वन, ये आंसर। देखा कितनी जल्दी क्वेश्चन हो गया। क्यों हो गया, क्योंकि आपने रिजल्ट पता है, आप इसको सॉल्व करने बैठ जाओ स्टूडेंट्स, आपसे हो जाए तो मुझे बता दो। बहुत टिपिकल क्वेश्चन है, टाइम लगेगा, होगा ऐसा कोई ना कि integral ही नहीं होगा, नहीं नहीं होगा, टाइम लगेगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं और अच्छे से आपका कंसेप्ट क्लियर होगा, समझ आएंगी आपको चीज़ें। देखिए नेक्स्ट है, लिमिट दी हुई है आपको इंटीग्रेट करना है, ठीक है। लिमिट दी हुई है जीरो से pi by two, upper limit क्या हो गई pi by two, lower limit क्या हो गई जीरो, ठीक है। फंक्शन क्या दिया हुआ हमें, root of sine x upon में root of sine x plus root of cos x, ठीक है। इसको आपने करना है इंटीग्रेट। क्या ये इसी वाले फॉर्म का है, इसी फॉर्म का है ये क्वेश्चन, क्योंकि इसी फॉर्म का हमें पता लग गया कि इसी फॉर्म का है तो, तो हम ये रूल लगा देंगे जो हमें पता है रिजल्ट। यदि पहले चेक तो कर लेते हैं इस फॉर्म का है भी या नहीं, तो देखो चेक करते हैं। f(x का वैल्यू क्या हो गया, यहाँ पर कंपेयर करें तो रूट ऑफ साइन एक्स लिख लीजिए, f x is equal to क्या आ गया, रूट ऑफ साइन एक्स, ठीक है। अब देखो लिमिट क्या हो दिया हुआ है ए से बी, यहाँ क्या होता है f a plus b minus x, ठीक है। तो ठीक है भाई, f a plus b minus x is equal to क्या आएगा, यहाँ लिमिट क्या है जीरो से पाई बाय टू, यानी कि f zero plus pi by two a plus b है, ठीक है, माइनस एक्स, यानी कि क्या हो गया इसका value zero plus pi by two, pi by two हो गया, तो f pi by two minus x, ठीक है। अब f(x किस तरह से डिफाइन है, रूट ऑफ साइन एक्स, तो यहाँ क्या है एक्स की जगह pi by two minus x, तो ठीक है इसका वैल्यू क्या हो जाएगा अंडर रूट में साइन के साथ आ जाता है एक्स, यानी कि जो चीज़ यहाँ होती है तो साइन के साथ यहाँ क्या चीज़ है pi by two minus x, तो लिख दीजिए pi by two minus x, ठीक है। अब स्टूडेंट्स आपको पता होगा sine pi by two minus x किसके बराबर होता है, sine pi by two minus x is equal to क्या होता है कॉस एक्स, ठीक है। याद रखिए स्टूडेंट्स, लिख लीजिए sine pi by two minus x is equal to होता है कॉस एक्स, ठीक है। लिख लीजिए अपने नोटबुक में, याद रखिए। तो sine pi by two minus x की जगह यहाँ आप क्या लिख देंगे कॉस एक्स अंडर रूट में, ठीक है। यानी कि f pi by two minus x इसका वैल्यू क्या आ गई रूट ऑफ कॉस एक्स, तो ये रहा वो रूट ऑफ कॉस एक्स, ठीक है। देखो यहाँ क्या होता है, f x अपॉन में f a plus b minus x plus f x, यानी कि दो टर्म तो वही आती है जो, जो यहाँ रहती है ना, वही तो चीज़ तो यहाँ आती है। तो बिल्कुल इसमें ऐसे ही हो रहा है, जो यहाँ पर है ना वो चीज़ नीचे आ रही है। इससे कंफ्यूज नहीं होना कि पहले ये वाला टर्म आती है फिर प्लस में आती है। स्टूडेंट्स प्लस ही तो है, क्या फ़र्क पड़ रहा है, कोई सा भी टर्म पहले आ जाए, ठीक है। यानी कि f x ऊपर है तो नीचे भी आएगी, sine root of sine x ऊपर है तो नीचे भी आएगा। मैं बहुत आपको बिल्कुल ओपनली समझा रही हूँ हर एक चीज़, नहीं तो नॉर्मल सी चीज़ है दिखाई दे रही है हमें, ठीक है, बट आपको समझ आना चाहिए स्टूडेंट्स, इसलिए मैं आपको हर एक चीज़ इस तरह ऐसे बता रही हूँ। और ये क्या है, f a plus b minus x, इसकी जगह क्या आ जाए, रूट ऑफ कॉस एक्स आ जाए, तो बिल्कुल हमें पता लग जाएगा कि हमारा क्वेश्चन इसी टाइप का है। तो बिल्कुल ये तो हम प्रूफ कर चुके हैं, f a plus b minus x is equal to root of cos x, नहीं प्रूफ कर चुके हैं ना ये चीज़ तो हम, तो यानी कि हमारा बिल्कुल इसी फॉर्म का क्वेश्चन है इस तरह का। तो हमने इसका क्या कर देना है, सीधे सीधे answer b minus a by two, upper limit minus lower limit by करना है टू, ठीक है। तो कर देते हैं, क्या आ जाएगा इसका integration, अपर लिमिट क्या है pi by two minus a, lower limit zero by two, ठीक है। क्या आ जाएगा pi by two minus zero यानी कि पाई बाय टू, और ये क्या है अपॉन में टू भी है, यानी कि क्या आ जाएगा one by two is equal to pi by four, ठीक है। मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, a upon b upon c upon d, ये किसके इक्वल होता है, ए अपॉन बी इंटू इसको कर दो opposite d upon c. Students बहुत बच्चों को प्रॉब्लम आती है इस चीज़ में, वो इसको सॉल्व नहीं कर पाते हैं कि ए डिवाइड बी फिर डिवाइड सी फिर डिवाइड डी, इसको कई बच्चे नहीं कर पाते हैं, प्रॉब्लम होती है। आप सीधा सा याद रखिए, जो चीज़ ऊपर लिखी है ना तो आप सिंपल ऊपर वाली को लिख दो, फिर मल्टीप्लाई कर दो डिवाइड की जगह और इसको कर दो अपोजिट, सी अपॉन डी की जगह लिख दीजिए डी अपॉन सी, ठीक है। तो हमने ये यहाँ पर यही किया है, पाई बाई टू ऊपर लिखा हुआ है, पाई बाई टू इंटू, अब देखो ये क्या लिखा है टू, तो इसको आप क्या लिख सकते हैं टू अपॉन वन लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। टू में वन का डिवाइड कर रहे हैं तो बिल्कुल भाई टू ही आना है। किसी भी नंबर में वन का डिवाइड करेंगे आप, कोई भी नंबर है एक्स कोई नंबर है, इसमें आप वन का डिवाइड करेंगे तो क्या आना है, एक्स ही तो आना है, ठीक है। तो हमने इसे लिख लिया टू बाय वन, यानी कि ए बाय बी, इसका मतलब क्या हो गया pi by two, a upon b का मतलब क्या हो गया यहाँ पाई बाय टू, और c upon d, c upon d का क्या मतलब हो गया यहाँ पर टू बाय वन, ठीक है। तो टू बाय वन, तो आप इसको क्या लिख देंगे a upon b into d upon c, तो इसको आप क्या लिख देंगे pi by two into d upon c, यानी कि one by two into one by two. तो क्या आ गया सिंपल मल्टीप्लाई, पाई को वन से मल्टीप्लाई करा पाई आ गया, टू टू ज़ा फोर, ये हो गया हमारा आंसर। कितना जल्दी आ गया आंसर, नहीं क्योंकि हमें रिजल्ट पता है। तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स है, ठीक है। देखते हैं एक और एग्जाम्पल नेक्स्ट देखिए, और अच्छे से आपका कंसेप्ट क्लियर होगा स्टूडेंट्स। बट ये वाला क्वेश्चन है जो हमने अभी एग्जाम्पल किए हैं ना उनसे थोड़ा अलग है, ठीक है। आपको बिल्कुल सीधे सीधे नहीं दिखेगा कि ये इसी टाइप का क्वेश्चन है जो हमने अभी किए, उसमें साफ साफ दिखा जाता है, ठीक है। बट जो हम अब करेंगे उसमें साफ साफ नहीं दिखेगा आपको, उसमें थोड़ा बहुत सब्स्टिट्यूशन करने पड़ेंगे, सॉल्व करना पड़ेगा, तब आपको लगेगा कि हाँ बिल्कुल जिस टाइप का हम पढ़ रहे हैं उसी टाइप का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो वो देखते हैं, क्वेश्चन को देख के पता लगेगा आपको क्या है। देखो देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन क्या है, हमने इंटीग्रेट करना है एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई में दिया है साइन एक्स क्यूब, यहाँ पर एक्स की पावर है स्टूडेंट्स क्यूब, ठीक है, ना कि साइन की पावर, एक चीज़ तो ये याद रखिए। और अपॉन में क्या दिया हुआ है हमें, साइन एक्स क्यूब, ठीक है, यहाँ भी एक्स की पावर है थ्री ना कि साइन की, प्लस साइन और ब्रैकेट में दिया है हमें लॉग ट्वेल्व लॉग बारह माइनस एक्स क्यूब, ठीक है, यानी कि एंगल क्या है यहाँ हमारा ये कंप्लीट, ठीक है, साइन का एंगल क्या है log twelve minus x cube, इसे आपने करना है इंटीग्रेट। आपको लिमिट क्या दी है, लोअर लिमिट है लॉग थ्री, ठीक है, लॉग थ्री का पावर कितना दिया हुआ है वन बाय थ्री, ठीक है, और अपर लिमिट क्या है लॉग फोर, और इसकी पावर भी कितना है वन बाई थ्री। तो लिख लीजिए लोअर लिमिट को अपन ए से लिखते हैं, तो ए इज इक्वल टू क्या दिया है आपको लॉग थ्री की पावर वन बाई थ्री, ठीक है, और बी क्या दिया है आपको, अपर लिमिट क्या दिया है लॉग फोर की पावर वन बाई थ्री, ठीक है। अब इसे हमने पहले करना पड़ेगा सॉल्व, क्योंकि हमें बिल्कुल नहीं दिख रहा है ये जो हम टाइप का क्वेश्चन पढ़ रहे हैं उस टाइप का नहीं दिख रहा है ना, इस टाइप का कि f x upon f a plus b minus x plus f x like कुछ नहीं दिख रहा है इसमें, ठीक है। यदि हम f x इसको मान भी लेते हैं ऊपर वाले को, ठीक है, तो नीचे वाली टर्म हमारी नहीं आ पा रही है सिंपली। तो इसके लिए हमने क्या करना है, आपको एक सब्स्टिट्यूशन करना पड़ेगा, ठीक है। आप एक्स क्यूब को मान लीजिए यू, ठीक है, लिख लेते हैं let u is equal to x cube, ठीक है। अब सिंपल इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, डिफ्रेंशिएट करते हैं, u का क्या हो जाएगा d u is equal to x cube, पहले पावर का करते हैं, मैंने आपको बताया हुआ है, x की power n d by d x क्या होता है n x की पावर एन माइनस वन, यानी कि जो पावर है वो बाहर आ जाती है x के, और जो x की पावर n में एक पावर कम हो जाती है यानी कि एन माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ क्या है एक्स क्यूब, तो क्या हो जाएगा थ्री, एक्स की पावर क्या बचेगी एक कम, तीन में से एक गया दो, और वो एक्स का करना है, ये हो गया डी एक्स, ठीक है। स्टूडेंट्स हमने सिर्फ यहाँ लिखा है डिफ्रेंशिएट, हमने ये नहीं लिखा है differentiate with respect to x, ना ही ये लिखा है differentiate with respect to u, ठीक है। क्यों नहीं लिखा है, कोई ना कोई तो कारण है। स्टूडेंट्स ये चीज़ मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, ठीक है, जहाँ हमने आपको टेन एक्स का integration बताया था, वहाँ भी ये चीज़ मैंने आपको बताई थी और भी वीडियोस में बताई थी, तो प्लीज़ यदि किसी ने नहीं देखे हैं वो वाले इंटीग्रल्स तो स्टूडेंट्स देख लीजिए, ठीक है। देखो मैं आपको यहाँ भी बता देती हूँ, differentiate with respect to x अगर हम लिखते हैं, ठीक है, या फिर differentiate with respect to u लिखते हो आप, ठीक है। मैं क्या कह रही हूँ, देखो यहाँ यदि आप लिखते हो डिफ्रेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू, ठीक है, शॉर्ट में लिख दिया है, आप लिख लीजिएगा differentiate with respect to x, या फिर आप लिखते हैं यू, ठीक है, कुछ भी लिखते हैं। तो ये देखो तब लिख सकते हो जब दोनों तरफ या तो x का फंक्शन हो या फिर u का। यदि तुम लिख रहे हो differentiate with respect to x तो दोनों तरफ x का फंक्शन होना चाहिए, यहाँ तो u का फंक्शन है, यहाँ x का फंक्शन है, तो आप कैसे लिख सकते हो ये चीज़। कई स्टूडेंट्स करते हैं ये गलती, पता नहीं क्यों करते हैं। दिया हुआ है कि यही एग्जांपल ले लेते हैं कि u is equal to x cube दिया हुआ है आपको, ठीक है, और यहाँ कह रहे हैं कि डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू x, ठीक है, ये चीज़ कह रहे हैं u के नहीं x के रिस्पेक्ट कर रहे हैं, तो पता नहीं कैसे कर देते हैं इसका। U का क्या करते हैं कि d u by d x is equal to x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना, और फिर एक्स क्यूब का क्या हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, और x का करना है तो d बाई डी एक्स किसका करना है x का, तो x। चलो ये क्या आ जाएगा d u by d x is equal to three x square, ठीक है, इसका वैल्यू हो गया वन। अब क्या करते हैं कि d u is equal to क्या आ गया यहाँ से three x square d x. Students बिल्कुल यही चीज़ आ रही है, मैं बिल्कुल मना नहीं कर रही, बट ये चीज़ गलत है। स्टूडेंट्स जो आप ये लिख रहे हो ना डी बाई डी एक्स, ये एक ऑपरेटर है, ठीक है, ये एक ऑपरेटर है, डिफरेंशियल ऑपरेटर। ये ऑपरेट कर रहे हो आप, किसके ऊपर लगाया है ये वाला ऑपरेशन, आपने u के ऊपर लगाया है यहाँ पर, या फिर यहाँ पर कह सकते हो x के ऊपर लगाया है कि आप यहाँ x को डिफ्रेंशिएट करना चाह रहे हो x के रिस्पेक्ट में, ठीक है, d बाई डी एक्स और x। ऐसे ही आप यहाँ d बाई डी एक्स किसके ऊपर लगाया है, u के ऊपर लगाया है, कि आप u को डिफ्रेंशिएट करना चाह रहे हो x के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो आप इसको तोड़ कैसे सकते हो, मेरे ये चीज़ समझ आ रही है। आपने इसको ब्रेक कर दिया कि डी यू को तो यहाँ लिख लिया एक साथ और डी एक्स को मल्टीप्लाई कर दिया। अरे ऐसे कैसे मल्टीप्लाई हो गया, ये चीज़ पूरी एक है, कोई चीज़ एक है, आप उसको तोड़ कैसे सकते हो। आपने तोड़ दिया इसको तो इसका कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं रहा। आपने डी को तो अलग फेंक दिया, डी एक्स को अलग कर दिया, अरे ऐसे कैसे तोड़ दिया, ये कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है इस ऐसे सिंपल लिखने का। तो d by d x complete एक डिफरेंशियल ऑपरेटर है, आप इसको नहीं तोड़ सकते, ठीक है, आप ऐसे सिंपल मल्टीप्लाई नहीं कर सकते। बिल्कुल यदि हम सिंपल लिखते हैं कि x upon y is equal to two, तो आप बिल्कुल लिख सकते हो x is equal to two y. क्यों लिख सकते हो, X is equal to two y, क्योंकि ये एक अलग चीज़ है, ये एक अलग चीज़ है, ये दोनों ये तो नहीं ना कि एक साथ ही है, नहीं भाई एक्स तो अलग वेरिएबल हो गया, वाई अलग वेरिएबल हो गया, ठीक है। आप इनको तोड़ सकते हो बिल्कुल, ये कोई एक चीज़ नहीं है, अलग अलग है। तो आपने इसको इधर सिंपल मल्टीप्लाई कर दिया, बट ये तो एक सिंपल ऑपरेटर है, आपने इसको ये तोड़ दिया, ऐसे कैसे तोड़ दिया? तो ये चीज़ गलत है जो आप कहते हो कि इधर हमने डी एक्स को मल्टीप्लाई कर दिया, ऐसे नहीं मल्टीप्लाई करते हैं। सिंपल इस तरह से लिखते हैं कि हमने इसे डिफ्रेंशिएट करा है, यू का क्या करा डी यू, ठीक है, और एक्स क्यूब, एक्स क्यूब का पहले पावर का करोगे, पावर का इस तरह से होता है तो उसका हो गया थ्री एक्स स्क्वायर। अब आपने करना है एक्स का, एक्स का हो गया डी एक्स, ऐसे नहीं करने का, ठीक है स्टूडेंट्स, याद रखिए ये चीज़, बहुत बच्चे गलती करते हैं। देखो यहाँ से आप simple d u by three, ठीक है, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। अब देखो हमने यहाँ एक्स वेरिएबल को you variable में चेंज किया है, ठीक है, यहाँ हम सब्स्टिट्यूशन करेंगे, एक्स की जगह you put करेंगे, तो लिमिट भी तो यहाँ एक्स की दी हुई है ना, तो इनको भी तो यू में चेंज कर लेते हैं। कैसे करोगे, देखो हमें दिया हुआ है when x is equal to, ये एक्स की वैल्यूज होती हैं, ठीक है, एक्स की लिमिट दी हुई है, एक्स इज इक्वल टू क्या दिया आपने लॉग, देखो एक्स इज इक्वल टू आपने क्या दिया हुआ है स्टूडेंट्स, देख लीजिए एक बार यहाँ से, एक्स की लिमिट्स होती हैं, ठीक है, एक्स की वैल्यू है एक तरह से, यानी कि एक्स इज इक्वल टू आपने लोअर लिमिट में क्या दिया है लॉग थ्री की पावर वन बाय थ्री, ठीक है, तो आप लिख लीजिए when x is equal to log three की पावर वन बाय थ्री, तब यू का वैल्यू क्या हो जाएगा, यू आपने कैसे डिफाइन करा है, u is equal to है x cube, u is equal to यानी कि इसका क्यूब, तो इसका क्यूब करोगे यहाँ वन बाय थ्री है, यानी कि सिंपल ये बचेगा, ठीक है, लॉग थ्री की पावर आपने दी हुई है वन बाय थ्री, आप कह रहे हो इसको क्यूब और कर दो क्योंकि एक्स क्यूब है u is equal to, तो पावर के ऊपर पावर है, मल्टीप्लाई हो गई, यानी कि three into one by three, क्या आ गया स्टूडेंट, सिंपल कैंसिल हो गए वन, ठीक है, तो वन पावर लिखो चाहे मत लिखो सेम चीज़ है, यानी कि आपका क्या आ गया यू का वैल्यू, इससे ये कैंसिल हो गया लॉग थ्री। जब x बराबर ये वैल्यू है तो u की वैल्यू ये होगी, यानी कि u की फॉर्म में जब आप क्वेश्चन को कन्वर्ट कर रहे हो तो लोअर लिमिट क्या होगी ये, ठीक है। और आपको सेकंड क्या दिया हुआ था upper limit x is equal to दिया हुआ है आपको लॉग फोर की पावर वन बाय थ्री, तो लिख लीजिए लॉग फोर की पावर वन बाय थ्री। अब सिंपल इसी की तरह तीन से तीन यहाँ भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, तो u का वैल्यू क्या आ जाएगा लॉग फोर, ठीक है, इस तरह से लिख लीजिए, नहीं तो कंफ्यूजन होगा, u ही लगेगा ये, तो u का वैल्यू क्या आ जाएगा लॉग फोर, ठीक है। अब हम सिंपल वैल्यू सब चीज़ रख देंगे integration में, लोअर लिमिट ये हो गई, ठीक है, अपर लिमिट क्या हो गई यू की फॉर्म में ये हो गई, और क्वेश्चन में भी क्या क्या चेंज आएंगे देखो बताते हैं। देखिए लोअर लिमिट और अपर लिमिट तो आपने समझ आई गई है, तो पहले लिख लेते हैं उनकी वैल्यू। इक्वल टू में चल रहा है integration के, ठीक है। नीचे वाला क्या आ जाएगा लॉग की फॉर्म में, लॉग थ्री, अभी हमने वैल्यू निकाली, और यहाँ आ जाएगा लॉग फोर। अब एक्स क्यूब आपने क्या माना है, यू, तो साइन एक्स क्यूब क्या हो जाएगा, sine u, sine u, x square d x, x square d x, इसकी जगह आप क्या लिख सकते हैं, डी यू बाय थ्री लिख दीजिए यहाँ पर, डी यू बाय थ्री। ऊपर का टर्म तो कंप्लीट हो गया, एक्स स्क्वायर डी एक्स को हमने ये लिख दिया और साइन एक्स क्यूब को हमने ये लिख दिया। अब आता है अपॉन, ठीक है, अपॉन साइन एक्स क्यूब, यानी कि यहाँ तो आना है साइन यू ही, प्लस साइन, साइन तो लिख लेते हैं, इसमें तो कोई चेंज नहीं होना है, लॉग ट्वेल्व ये भी यही रहना है, minus x cube, x cube की जगह लिख देंगे यू, एक्स क्यूब की जगह हमने लिख दिया यू, ठीक है। अब देखिए ये थ्री कांस्टेंट है, इसको तो हम integration से ले लेते हैं बाहर, ये कांस्टेंट जो होते हैं वो integration से बाहर आ जाते हैं, प्रॉपर्टी पढ़ चुके हैं। लिमिट क्या आ गई, लॉग थ्री लॉग फोर, ठीक है। अंदर यही चीज़ बिल्कुल एज इट इज लिख लीजिए, sine u upon sine u plus sine log twelve minus u, यहाँ क्या बच जाएगा, डी यू। अब हमारा जो हमने पैटर्न पढ़ा था ये उसी फॉर्म का है। किस फॉर्म का, जो हमने ये पैटर्न पढ़ा था ना, एफ एक्स अपॉन लाइक सब चीज़, ठीक है, इसी टाइप का है। कैसे है ये हम आपको बताते हैं। देखिए एफ एक्स को मान लीजिए sine u, f x is equal to लिख लीजिए आप साइन यू, ठीक है। जब नीचे भी एफ एक्स ही होता है तो एक साइन यू ऊपर एक साइन यू नीचे, ये तो ठीक है। अब हमें लानी है ये वाली टर्म, ये क्या होता है, f a plus b minus x, a plus b का वैल्यू यहाँ क्या हो जाएगा, लॉग, लॉग थ्री क्या हो गया, ए की वैल्यू, लॉग फोर क्या हो गई, बी की वैल्यू, लिख लीजिए log three plus log four minus क्या है, एक्स। मैंने आपको कुछ लॉग के स्टूडेंट्स फॉर्मूलाज बताए थे पहले वाले लेक्चर्स में, ठीक है, क्या क्या बताए थे देखो दोबारा बता देते हैं। ये मैंने आपको कुछ फॉर्मूलेज बताए थे, ठीक है। इसमें देखो ये वाला फॉर्मूला भी हमारा यूज आ रहा है कि log m n is equal to होता है log m plus log n, ठीक है। लॉग यहाँ क्या है मल्टीप्लाई में, यहाँ क्या है एडिशन में, याद रखिए log m n is equal to log m plus log n. देखो यहाँ हमें क्या दिया हुआ है, log three plus log four, तो एम एन वाला कुछ बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है। इसमें आप क्या लिख देंगे, लॉग थ्री इंटू फोर, ठीक है। Log m n is equal to था ना log m plus log n, और एम एन क्या था वहाँ मल्टीप्लाई में, यानी थ्री और फोर को मल्टीप्लाई में लिखना है, तो लिख लीजिए थ्री इंटू फोर, सिंपल क्या आ जाएगा, चार तिया बारह माइनस एक्स, ठीक है, ब्रैकेट बंद, क्या लिख देंगे एफ लॉग तीन चौक बारह माइनस एक्स, ठीक है। अब देखो एफ एक्स आपने किस तरह डिफाइन करा है, साइन यू, यहाँ पर एक्स की जगह क्या लिखना है, और स्टूडेंट सॉरी एफ एक्स नहीं एफ यू, हमने एक्स को चेंज कर तो लिया यू में, सॉरी सॉरी स्टूडेंट्स, जहाँ मैंने ये एक्स लिखा है ना अभी अभी, वहाँ पे ये यू कर लीजिए, ठीक है, एफ यू, यहाँ भी यू, यहाँ यू, यहाँ भी यू और यहाँ एक्स की जगह you, because हमने यू में क्वेश्चन को कन्वर्ट कर चुके हैं। अब देखिए एफ यू का वैल्यू क्या है, साइन यू, ठीक है, याद रखिए। यहाँ हमने क्या निकालना है, f log twelve minus u, यानी कि एंगल चेंज हो जाना है, यहाँ यू है ना तो यहाँ यू हो जाएगा, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, किसकी वैल्यू निकाल रहे हैं हम, ये f a plus b minus u की, ठीक है, इसकी वैल्यू निकाल रहे हैं, इसी के सब चीज़ इक्वल में चल रही है। क्या आ जाएगा ये f log twelve minus u, यानी कि साइन तो लिख ही लो इस हिसाब से, और यू और आ जाना है जो चीज़ यहाँ होती है। अच्छा तो यहाँ पर तो यहाँ यार लॉग ट्वेल्व माइनस यू है, तो बिल्कुल यार यही लिख दीजिए, हमने लिख दिया लॉग ट्वेल्व माइनस यू, ठीक है। तो यहाँ पर यही था हमारा फॉर्मेट, किस तरह से था, जो ये ऊपर होती है टर्म एफ यू, वहाँ f(x था, यहाँ हमारा यू चल रहा है, ठीक है, तो वो f(x होना चाहिए ऊपर और नीचे भी f(x होता है, एफ यू यानी कि साइन यू और नीचे भी बिल्कुल यू टर्म आ रही है, ठीक है यार ये तो सही बैठ गया, प्लस में ये वाली टर्म और बैठ जाए तो ये बैठ तो गई, f a plus b minus u is equal to sine log twelve minus u, अरे ये तो हमारा आ गया, समझ आया, उसी फॉर्मेट का है। कांस्टेंट से कंफ्यूज ना होना कि वन बाय थ्री आ रहा है, कांस्टेंट तो कोई फर्क नहीं पड़ता, फंक्शंस पे ध्यान दीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये हमारा बिल्कुल वही फॉर्मेट बन चुका है, f a plus b minus u is equal to this, बिल्कुल वही यहाँ आ रहा है, तो यही फॉर्मेट हो गया, इसका आंसर अब तो हम सिंपली बता ही देंगे। सो स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा हमारा आंसर, देखिए इसका वैल्यू हम किस हिसाब से बताएंगे, फॉर्मेट के हिसाब से क्या हो जाएगा इसकी value, b minus a by two, one by three multiply में चल ही रहा है, ठीक है। मैं यहाँ ना लिख के यहाँ लिख रही हूँ, देख लीजिए ये इक्वल में इसके नहीं है, याद रखिए ये ऊपर हम समझा चुके हैं आपको, ये किसके इक्वल में है, जो चीज़ इसके इक्वल में आएगी वो चीज़ मैं यहाँ लिख रही हूँ, ठीक है। तो इसके इक्वल में क्या आ जाएगा, one by through one by three multiple में क्या आना है, इसका value b minus a by two, यानी कि log four minus log three, log four minus log three by two, ठीक है। अब यहाँ दोबारा एक हमारा लॉग का फॉर्मूला यूज आ रहा है, कौन सा वाला, मैंने आपको बताया था, मैंने आपको क्या बताया था, log m upon n is equal to होता है log m minus log n, ठीक है। फॉर्मूला याद रखिए, यहाँ log m minus log n की जगह क्या लिखा है, log four minus log three, तो इसको आप क्या लिख देंगे, वन बाय थ्री, इसमें आप क्या लिख देंगे, log four by three divide में, ठीक है, बाय में क्या है टू। अब सिंपली क्या हो जाएगा इसका आंसर, सिंपल आप टू को बाहर ले लीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री टू ज़ा six, so one by six log four by three students हो गया हमारा आंसर। समझ आया? कुल मिला के हमने अपने integration का जो हमारा ये integration दिया हुआ था हमें, हमने इसका आंसर निकाल दिया है। क्या आ गया है हमारा answer, one by six log, इसका आंसर क्या आ गया है, one by six log four by three, ठीक है। ये हो गया हमारा आंसर इस क्वेश्चन का। याद रखिए स्टूडेंट्स, मैंने आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताई है, ठीक है।
सो अब क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं हम इसका प्रूफ, हमारा प्रूफ रह गया है, तो अब देखो उसे देखो प्रूफ कैसे करेंगे इसका। देखो प्रूफ करना है हमें कि integration a to b f x upon f a plus b minus x plus f x की वैल्यू होगी b minus a by two, ठीक है। तो हम ऐसा करते हैं एल एच एस को लेके चल लेते हैं, आर एच एस प्रूफ कर देंगे, ठीक है। तो एल एच एस में क्या है, integration of a to b this, तो हम इसे मान लेंगे आई। देखिए मैंने मान लिया एल एच एस को कि a to b integration f x upon f a plus b minus x plus f x को हमने मान लिया आई, ठीक है। अब देखिए इसे दे दीजिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है, हमारी बाद में यूज आएगी। अब हम क्या सब्स्टिट्यूशन कर रहे हैं, हम मान रहे हैं u is equal to a plus b minus x, जो हमारा ये टर्म दी हुई है ना, इसे हमने मान ली यू, ठीक है। तो यू मान लिया, अब सिंपल इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, डिफ्रेंशिएशन करिए, यू का क्या हो जाएगा d u is equal to a constant है डिफ्रेंशिएशन जीरो हो गया, बी कांस्टेंट है डिफ्रेंशिएशन जीरो हो गया, एक्स क्या है वेरिएबल, इसका क्या हो जाएगा माइनस साइन के साथ d x, sorry d x, ठीक है, माइनस डी एक्स। अब यहाँ आप इस सब्स्टिट्यूशन कर दीजिए, ठीक है, क्या हो जाएगा इस integration की वैल्यू, देखो हमारी लिमिट भी चेंज होगी, क्यों, हमने u किस तरह से डिफाइन करा है a plus b minus x, तो ये लिमिट x की दी हुई है, यानी कि x की वैल्यू दी हुई है, तो लिमिट क्या निकालोगे आप, कैसे निकालोगे, व्हेन x बराबर a, जब x बराबर a है u बराबर क्या हो जाएगा, u की वैल्यू कैसे है कि a plus b minus x, x क्या कह रहे हैं a, यानी कि u is equal to क्या हो जाएगा b, ठीक है, यानी कि जब x बराबर a है तब u बराबर क्या है b, ठीक है, और व्हेन x बराबर जब b दिया हुआ है, ठीक है, तब u बराबर क्या हो जाएगा a plus b minus x, यानी कि माइनस बी कैंसिल हो गया a, यानी कि लिमिट चेंज हो गई एक तरह से, अपोजिट हो गई। जब x a है तो u b है, और जब x b है तो u क्या है a, तो हमारी लिमिट क्या आ जाएगी, यानी कि लोअर लिमिट क्या हो गई हमारी b और अपर लिमिट क्या हो गई a, ठीक है, क्योंकि ये x की लोअर लिमिट थी और इसी से हमने u की लिमिट निकाली है, यानी कि लिमिट क्या आ गई आपकी b to a, ठीक है। अब देखो f x की जगह आप क्या लिख देंगे, यहाँ से x की वैल्यू क्या आएगी u is equal to a plus b minus x, तो x इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, x को आप इस साइड ले जाइए और u को इधर भेज दीजिए। स्टूडेंट सिंपल u को इस साइड भेज दीजिए आर एच एस में और x को ले आइए एल एच एस में। एल एच एस में लाओगे साइन चेंज हो जाएगा, x इज इक्वल टू आ जाएगा a plus b minus u, ठीक है। तो यहाँ पर वो f(x के साथ वैल्यू रख दीजिए, f(x की वैल्यू क्या है a plus b minus u upon f इसकी जगह क्या है u, simple f u plus x की जगह यानी कि ये वाली वैल्यू ही f a plus b minus u, और डी यू की वो सॉरी डी एक्स की जगह क्या लिखना है आपको, यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस डी यू, ठीक है, d u is equal to minus d x है ना, तो डी एक्स की जगह क्या लिख दोगे माइनस डी यू, minus d u, ठीक है। देखो अब आपने पता है यदि आप इस माइनस को हटाना चाहते हो तो कैसे हटा सकते हो, इन लिमिट को कर दीजिए चेंज, अपोजिट कर दीजिए। बी टू है ना तो ए टू बी लिख दीजिए, क्योंकि ये रूल होता है, आपने पढ़ा होंगे डिफाइनाइट integral कि यदि आप लिमिट को अपोजिट करते हो, ठीक है, तो माइनस साइन आता है, तो एक माइनस बाहर आएगा और इस माइनस से पॉजिटिव हो जाएगा। सेम चीज वही चीज़ है कि मैं कह रही हूँ इनको अपोजिट कर दो, जो माइनस आएगा उससे कैंसिल हो जाएगा। तो बी से ए की जगह आप कर दोगे ए टू बी, ठीक है, और लिख लीजिए as it is upon f u plus f a plus b minus u, ठीक है, और डी यू। अब देखो अब आपने क्या करना है, u जो है हमारा डमी वेरिएबल है, ठीक है, वेरिएबल ही तो है, हमने u को x को हमने x में हमारा दिया हुआ था, हमने इसको u में चेंज करा, ठीक है, तो ये हमारा वेरिएबल है, डमी वेरिएबल है। तो याद रखिए आपने पढ़ा होगा पहले भी, हम एक वेक्टर कैलकुलस वगैरह बुक्स पढ़ते हैं, ठीक है, तो उनमें हम डमी सफिक्स होते हैं, ठीक है, तो उनमें हम चेंजेस कर देते हैं। आपने टेंसर एनालिसिस भी पढ़ा होगा, उसमें भी हम पढ़ते हैं कि डमी सफिक्स को चेंज कर देते हैं, यानी कि x को आपने यहाँ u में चेंज करा था, अब आप यहाँ पर रिप्लेस कर सकते हो u को x से, ठीक है। तो डमी सफिक्स है u, लिख लीजिए u is dummy variable. Suffix वगैरह वर्ड हम वहाँ यूज करते हैं जो हम पढ़ते हैं ना टेंसर एनालिसिस, तो टेंसर एनालिसिस में हम बहुत यूज करते हैं डमी सफिक्स का। तो u हमारा डमी वेरिएबल है, ठीक है, तो हम इसको x से रिप्लेस कर देते हैं, तो हमारा क्या आ जाएगा, a से b f a plus b minus x, simple u की जगह x पुट करना है, अपॉन f(x, u की जगह x plus f a plus b minus u, यानी कि माइनस एक्स, ठीक है, डी यू की जगह डी एक्स, ठीक है। अब देखो ये हमारा इक्वल चल किसके रहा है, इसी के तो इक्वल चल रहा है, इसको हमने आई माना था, फिर इसी में हमने सब चीज़ चेंजेस करें, यू का वैल्यू रखा सब चीज़, तो इक्वल में क्या चल रहा है हमारा ये वाली टर्म, यानी कि इक्वल में क्या चल रहा है हमारा आई, ये इसी के इक्वल है, यानी कि ये is equal I is equal to ये आ गया, ठीक है। अब देखो आई इज इक्वल टू ये भी दे रखा है हमने, और हमें आई इज इक्वल टू ये भी निकाल लिया, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन है, ये हो गया हमारा सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। अब फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन को कर दीजिए ऐड, ठीक है, adding the first and second equation, add करोगे, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, देखो आप ऐसा करो आर एच एस और एल एच एस ऐड करते हैं, तो आप इज इक्वल टू यहाँ पर लिख लीजिए आई, जिससे क्या करेंगे हम इनको ऐड कर रहे हैं, तो एल एच एस में एल एच एस ऐड करेंगे और आर एच एस में आर एच एस, तो आई प्लस आई, ठीक है, यहाँ मत लिखो, इससे आप कंफ्यूज हो गए, सिंपल इस तरह से लिख लो। तो एडिंग कर रहे हैं तो इसमें इसको ऐड करो तो क्या आ जाएगा, देखो मैं आपको डायरेक्ट नहीं बताती, पहले लिख लेते हैं स्टूडेंट्स, नहीं तो आपको हो सकता है कंफ्यूजन हो। Adding first and second equation, ठीक है। देखो क्या आ जाएगा, फर्स्ट इक्वेशन थी ए से b f x upon f a plus b minus x plus f x, ये हो गया आपकी फर्स्ट इक्वेशन। और सेकंड इक्वेशन क्या है, ए से b f a plus b minus x upon f x plus f a plus b minus x और d x is equal to, first equation में आर एच एस में क्या था आई, और सेकंड इक्वेशन में भी क्या है आई, ठीक है। आई है, आई लिख दिया हमने, और ये वाला वैल्यू ये रही, ठीक है। फर्स्ट इक्वेशन में ये वाली टर्म है R H S, sorry L H S में, और ये है आर एच एस में, हमने ये बिल्कुल आई लिख दिया और ये वो वाली टर्म लिख दिया। अब देखो सिंपल ऐड करना है, ये दोनों चीज देखो सेम है नीचे, आप एलसीएम ले लीजिए, क्या आ जाएगा एलसीएम में f a plus b minus x plus f x, ठीक है। integration को एक साथ लिख लीजिए, कंबाइन कर लीजिए, लिमिट सेम है ए टू बी, ठीक है। अपॉन, अपॉन वाली तो टर्म हमारी आ गई, ऊपर क्या जाएगा f x plus f a plus b minus x, लिख लीजिए f x plus f a plus b minus x. Simple सी चीज़ है स्टूडेंट्स, कुछ भी नहीं कर रहे। Is equal to I plus I यानी कि टू आई, ठीक है। अब देखो ऊपर भी सेम है नीचे भी सेम है, ऊपर भी सेम है नीचे भी सेम है, ठीक है, कैंसिल आउट हो गया। तो यहाँ पर क्या आ गया हमारा integration ए से b d x is equal to two I, ठीक है। integration ऑफ डी एक्स क्या होता है एक्स, बताया हुआ है मैंने आपको, लिमिट क्या है a to b is equal to two I. Limit कैसे अप्लाई करते हैं, upper limit minus lower limit. Upper limit क्या है बी माइनस, लोअर लिमिट क्या है ए, एक्स की जगह ए लिख दीजिए, इज इक्वल टू क्या आ गया टू आई, यानी कि आई इज इक्वल टू क्या आ गया b minus a by two. और आई हमने क्या माना था, आई हमने ये माना था, और ये हमारा क्या था एल एच एस, ठीक है। आई इज इक्वल टू हमारा क्या आ गया b minus a by two, और ये हमारा एल एच एस है, ठीक है। यही चीज़ हमारी यहाँ पर मानी थी हमने इसे आई, यानी आई इज इक्वल टू अब क्या लिया b minus a by two, proof हो गया। तो ठीक है, अब स्टूडेंट्स समझ गए होगे आप कि मैंने आपको गलत चीज़ नहीं बताई है, इसका प्रूफ भी बता दिया इसीलिए, क्योंकि हो सकता है कई स्टूडेंट सोचे ऐसा पॉसिबल नहीं है, गलत आ रहा है आंसर, ठीक है। नहीं, मैंने आपको प्रूफ भी बता दिया है, आप इस रिजल्ट को याद रखिए students. So thank you, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, bye bye, tata, see you in next lecture. Okay students.